हरियाणा के कुरुक्षेत्र से कारोबारी नवीन जिंदल ने आज नामांकन दाखिल किया। नामांकन के बाद जिंदल ने ABP NEWS से खास बातचीत में कहा कि कांग्रेस की हालत के लिए जयराम रमेश जैसे नेता जिम्मेदार हैं। जिंदल ने जयराम रमेश को सरपंच का चुनाव जीतने के लिए चैलेंज भी दिया। जिंदल से बात की ABP NEWS संवाददाता सचिन कुमार ने।
इलेक्टोरेट का कैसा रिस्पांस आप देख रहे हैं जब आप कंस्टिट्यूंसी में जा रहे हैं?
देखिए, हमें बहुत अच्छा लोगों का समर्थन मिल रहा है। लोग बहुत गर्मजोशी जहाँ जहाँ जाते हैं, लोगों का बहुत वो स्वागत करते हैं कि अब मैं एक बहुत बड़े परिवार का मैं हिस्सा हूँ, मैं भारतीय जनता पार्टी परिवार का मैं हिस्सा हूँ। तो वो सभी जो है लोगों के अंदर एक बहुत पॉजिटिविटी है, उनको लेकर के लोगों का एक बहुत विश्वास है, इसलिए बहुत समर्थन मिल रहा है लोगों का।
सर, आपका परिवार जो है दशकों तक कांग्रेस के साथ रहा, क्या कंपेलिंग रीजंस रहे हैं जिनकी वजह से आप बीजेपी में गए, आप चुनाव लड़ रहे हैं?
देखिए, मेरे खुद के मेरे मन में था कि मैं भारतीय जनता पार्टी से मैं जो है मैं ज्वाइन करूं और कांग्रेस के अंदर भी कई ऐसी बातें थी, मैं उनके बारे में मैं बोलना नहीं चाहता क्योंकि आ, मेरी पार्टी रही है और मेरे बारे में मैं आ, उस बारे में मैं बोलना नहीं चाहता। और मैं हमेशा से मैं बहुत नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व से मैं प्रभावित रहा और जो उन्होंने विकसित भारत का हमें सपना दिखाया, तो मैं उसको साकार करने के लिए मैं उनके साथ और सभी भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं, नेताओं, सबके साथ मिल कर के मैं उसको साकार करना चाहता हूँ, इसलिए मैंने भारतीय जनता पार्टी मैंने ज्वाइन की।
कांग्रेस जरूर बातें कर रही है, आपके जयराम रमेश जी खासकर जो है ट्वीट किए हैं उन्होंने, आपके
देखिए, कोई जयराम रमेश जो है, जयराम रमेश जी कोई अकेले तो कोई कांग्रेस पार्टी नहीं है, कांग्रेस पार्टी में तो करोड़ों लोग हैं, ठीक है। जयराम रमेश जैसे लोग ही जो है कांग्रेस पार्टी के पतन का कारण है, क्योंकि जयराम रमेश जी जो है कहीं पर चुनाव तो नहीं लड़े आज तक, ना आज तक लड़े ना वो लड़ सकते हैं। तो अगर वो चुनाव लड़ेंगे तो उनको ज़मीनी हकीकत का पता लग जाएगा।
ट्वीट किया था उन्होंने कि जेंट साइज वॉशिंग मशीन जो है, जैसे बीजेपी को आज की डेट में कह रहे हैं विपक्षी जो है कि एक वॉशिंग मशीन।
चलो कर दिया होगा। देखिए, वो तो इसका इसका मतलब जो है, क्योंकि जो मामले होते हैं कोई भी, वो तो न्यायपालिका के पास जाते हैं, तो क्या वो न्यायपालिका को वॉशिंग मशीन कह रहे हैं? तो जयराम रमेश जी जो है इस तरह की बातें जो करना है, वो खुद की जो देश की जो हमारी डेमोक्रेसी है, हमारा जो देश का जो पूरा जो तंत्र है, वो उसके ऊपर जो है वो सवाल खड़े कर रहे हैं। और जयराम रमेश जी में अगर हिम्मत है तो कहीं से वो सरपंच का चुनाव लड़ के दिखा दें मुझे। कोई सांसद की तो बहुत दूर की बात है, सांसद या विधायक का, कहीं से वो जो है सरपंची का या कहीं पर वार्ड के अंदर कहीं वो अगर एमसी बन के, म्यूनिसिपल कमिश्नर बन के दिखा दें तो मैं मैं मान लूँगा कि वो नेता हैं।
ABP NEWS आपको रखे आगे।